नमस्ते and welcome to day by day classes. मैंने परसों अपने एक स्टूडेंट के पास फ़ोन किया ये जानने के लिए कि उसका जो प्री बोर्ड के एग्ज़ाम्स हुए हैं उसका एग्ज़ाम कैसा गया और उसके कितने मार्क्स आ सकते हैं। तो वो मेरे को सामने से बताने लगी कि उसने पेपर में जो जाके किया है वो कुछ, अ, उसके एक्सपेक्टेशंस के हिसाब से नहीं है। मीन्स जितना वो चाहती थी मार्क्स ऑब्टेन करना और जितना मुझे भी लगता था कि उसके इतने नंबर आ जाने चाहिए, पर उतने नंबर वो आए नहीं, उल्टे बहुत ही कम नंबर आने लग गए। तो फिर मैंने इससे जानने की कोशिश करी कि प्रॉब्लम हुई कहाँ पे है। तो बात ये पता चली कि उसको पेपर से कुछ दिन पहले से ही टेंशन होना शुरू हो जाती है कि पेपर कैसा जाएगा, पास होंगी कि नहीं होंगी, कितने नंबर आएंगे, फिर क्या होगा, ये क्वेश्चन आएगा कि नहीं आएगा। ये सारी परेशानी उसके साथ होने लग जाती है। और उससे भी बड़ी परेशानी तब होती है कि जो पढ़ा हुआ क्वेश्चंस होता है, जैसे ही पेपर सामने आता है वो ब्लैंक हो जाती है। मीन्स उसे समझ ही नहीं आता कि वो पेपर को करे कैसे और हो क्या रहा है, इसका आंसर क्या होगा, और वो परेशान होती है। और जैसे ही, उम, स्कूल से घर आती है, पेपर हो चुका होता है, उसके बाद वो पेपर को अटेम्प्ट करती है तो उसके आंसर्स आ जाते हैं। और मैंने भी ये देखा, जब मैं ऑफलाइन में पढ़ाता हूँ तो सेम बच्ची से मैं वही सेम क्वेश्चन पूछता हूँ, तब वो आंसर दे देती है, लेकिन जब वो पेपर में जाती है तो इससे आंसर्स होते नहीं हैं। तो ये चीजें होती तभी हैं जब कोई भी इंसान फियर में होता है या फिर उसकी ज्यादा ओवर एक्सपेक्टेशंस होती है। वो सोच के आई होगी क्या पता घर से कि मेरे इतने नंबर आएंगे, और क्वेश्चन पेपर देखते ही लगेगा कि ये भी क्वेश्चन नहीं आता, ये भी क्वेश्चन नहीं आता, ये भी क्वेश्चन नहीं आता, और फिर वो क्या होगा कि उसकी एक्सपेक्टेशंस मैच नहीं होती है। उसने सोच के आई होगी कि वो इतने नंबर करने पेपर में मुझे करने हैं और इतने क्वेश्चंस आते नहीं हैं। अब जब एक्सपेक्टेशंस मीट नहीं होगी, there will be the fear, fear आ जाएगा। तो जैसे ही डर आता है कोई भी चीज हम कर नहीं पाते हैं। तो इसके लिए, इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए, जिन बच्चों की भी ये प्रॉब्लम है उसके लिए आप कुछ एक बेसिक से स्टेप्स को फॉलो करें। उम्मीद है कि आप इस प्रॉब्लम से थोड़ा बहुत आपको, अ, सॉल्यूशन जरूर मिल जाएगा। आपको पहली चीज ये ध्यान में रखनी है कि कभी भी पेपर में बैठ के जब भी आप पेपर करते हैं, आपको कभी भी एक्सपेक्टेशंस नहीं करनी कि मुझे इतने नंबर ही लाने हैं, मेरे इतने नंबर आ जाएंगे, मैं पास होऊंगा कि नहीं होऊंगा, मैं फेल तो नहीं हो जाऊंगा। ज़्यादा नंबर की उम्मीद नहीं करनी। उस समय सिर्फ क्वेश्चन पेपर अटेम्प्ट करना है, नो अदर थॉट। ये भी नहीं सोचना कि मेरा दोस्त पेपर तो अटेम्प्ट किया जा रहा, मुझे तो क्वेश्चन ही नहीं आ रहे हैं, या फिर मैं फेल हो जाऊंगा, मेरे इतने नंबर आ नहीं पाएंगे। आपको ये बातें पेपर के दौरान नहीं सोचनी है।
दूसरी बात, अगर पेपर आने से पहले या पेपर के टाइम पे there is a little bit stress तो बिल्कुल ही नॉर्मल है, उसमें कोई भी परेशान होने की बात नहीं है, इतना stress रहता है। हालांकि ये stress भी नहीं होता है कि जब भी कोई चीज़ हमारे जीवन में नई आने वाली होती है तो कहीं ना कहीं मन में कुछ भाव रहता है कि आगे क्या होगा, क्या नया होगा। तो ऐसे पेपर भी रहता है कि कुछ नई चीज़ें होने वाली होती हैं तो हमें पता नहीं चल पाता कि हमें पता नहीं होता पहले से कि क्या होने वाला है, इसीलिए थोड़ा, थोड़ा सा रहता है आपके टाइम पे कि लिटिल बिट stress आपको हो जाता है। और तीसरी बात ये भी आपको ध्यान में रखनी होगी कि अगर आप चाहते हैं कि आपके लाइफ में stress ना हो, ये नहीं कि जब पेपर आता है तो हम, हम ऐसा क्या करें कि हमें stress ना हो और पेपर बीत गया तो हम सारे वो काम करते हैं जिससे stress हो। अगर आप अपनी ज़िंदगी में जब पेपर नहीं होता है तो स्ट्रेसफुल बिताते हैं तो ये कभी नहीं हो सकता कि जब पेपर आएगा तो आप stress से फ्री हो जाएंगे। तो अगर आप चाहते हैं कि पेपर के टाइम पे आपको stress ना हो तो आपको बाकी रिमेनिंग लाइफ, बाकी और जब पेपर नहीं होता है तब भी आपको ऐसे वो दिन और ये शाम और रातें बितानी होंगी जिसमें आपको stress ना हो। तो stress ना होने का सिर्फ, अगर आप चाहते हैं कि आपको stress ना हो तो उसके पीछे सिर्फ एक कारण है, आप एक्सपेक्टेशंस को थोड़ा कम कीजिए, पास्ट के बारे में थोड़ा कम सोचना शुरू कीजिए, अपने आप को दूसरे से कंपैरिजन मत कीजिए, हमेशा रिलैक्स रहिए। रिलैक्स तभी रख पाएंगे जब आप ज़्यादा उम्मीद नहीं बांधेंगे, ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस कैरी नहीं करेंगे अपने साथ। Expectations is a like a burden, comparison is a like a burden. तो मेनली जो बच्चे होते हैं stress में तभी आते हैं जब ये दोनों चीज़ें उनके साथ होती है कि उसके तो इतने नंबर आ गए, मेरे तो इतने नंबर नहीं आए हैं। तो देखिए वो, वो होने के लिए पैदा हुआ है, आप, आप होने के लिए पैदा हुए हैं। तो आप आप बनिए, दूसरों को दूसरा बनने दीजिए, तभी आप stress से थोड़ा सा फ्री हो पाएंगे। तो यही प्रॉब्लम मुझे लगता है कि बहुत सारे बच्चों के साथ रहती है कि वो stress में बहुत ज़्यादा आ जाते हैं पेपर के टाइम पे। तो आप ये भी मत कोशिश कीजिएगा stress में कि अगर पेपर आ गया तो मैं stress नहीं लूँगा, stress नहीं लूँगा। क्योंकि जितना ज़्यादा आप ये सोचेंगे कि मुझे stress नहीं आना है, उतना ज़्यादा stress हो जाएगा। तो क्योंकि इससे निजात तो मिलनी नहीं है कि आप सोचोगे कि मैं stress नहीं लूँगा या लंबी लंबी सांसें ले लूँगा, ये कर लूँगा तो मुझे stress नहीं होगा। This is not going to work at all. आप तभी stress से फ्री हो पाएंगे जब बाकी भी जो आपकी ज़िंदगी है उसे भी stress से ना जिए होंगे, तभी आप एग्ज़ाम टाइम में भी stress से फ्री हो पाएंगे। तो आपको stress से फ्री होने के लिए यही चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। वंस अगेन, एक्सपेक्टेशंस कम रखिए, ज़्यादा नहीं सोचना है, आपको सोचना कम है। और मार्क्स अगर आप इम्प्रूव करना चाहते हैं अपने क्वेश्चन पेपर में तो थोड़ा सा प्रैक्टिस कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा आप रिवीजन करेंगे, सही गाइडेंस में रहिए। ये सब चीज़ें आपको स्टेप्स, ये स्टेप्स जो होंगे वो आपको मार्क्स को इम्प्रूव करने में मदद करेंगे।